आज का जो हमारा वीडियो है वो एक बहुत ही अच्छी Story के ऊपर है। <clears throat> सिंपल Story है, कोई इसमें बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग या कुछ अलग सा नहीं है, but it's a good story. Story का नाम है Salvatore बाय W.Somerset. ये Story जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक फिशरमैन है, एक फिशरमैन के ऊपर है। ये जो Salvatore है ये एक फिशरमैन है। फिशरमैन कौन होता है? जो मछलियाँ पकड़ता है। जैसे यहाँ पिक्चर में यहाँ पे देख सकते हैं ये एक इंसान मछलियाँ पकड़ रहा है। तो ये कहानी एक ऐसे ही मछुआरे की है, फिशरमैन की है। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको अच्छे वीडियोस मिलते रहें। अब Story कैसे है? ये Story में स्टार्टिंग में Salvatore 15 साल का बच्चा है, 15 इयर्स का होता है अराउंड, और ये ऐसे लेक होती है, एक नदी है छोटी सी, उसके सामने बैठा रहता है। इसके जो फादर होते हैं वो भी एक फिशरमैन होते हैं, मछलियाँ पकड़ते हैं। तो ये बैठ के ना उनको बचपन में ऑब्जर्व करता था कि कैसे मछली पकड़ते हैं, कैसे फिश पकड़ते हैं। तो इस तरीके से इसका लाइफ बचपन इसका गुजरा है और बहुत अच्छी जगह पे रहता था, इटली में रहता था। तो इटली अपने आप में ही बहुत सुंदर जगह है। तो इस टाइप का कुछ नज़ारा होगा जैसा कि पिक्चर में मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। तो आराम से रिलैक्स करता था, चिल करता था, बैठा रहता था, गाने वाने सुनता था और अपने फादर को ऑब्जर्व करता था जब वो फिश पकड़ते थे। <clears throat> अब कहानी आगे जाती है। इसको एक लड़की से प्यार हो जाता है। ये लड़की बहुत सुंदर होती है, इस टाइप की कोई लड़की होगी समझ लीजिए। <clears throat> तो आंखें उसकी काफ़ी खूबसूरत होती हैं जैसा कि Story में बताया गया है। इस लड़की से इसकी इंगेजमेंट हो जाती है, ठीक है, इंगेजमेंट हो जाती है, प्यार काफ़ी करता है इस लड़की से। लेकिन यहाँ कहानी में थोड़ा सा टर्न आता है। अब इसको आगे जाना पड़ता है मिलिट्री में, इसको मिलिट्री ज्वाइन करनी पड़ती है। तो जब मिलिट्री ज्वाइन करता है तो घर वालों को छोड़ना पड़ता है, जो उसकी अभी लाइफ चल रही थी बड़ी रिलैक्स थी उसको भी छोड़ना पड़ता है, जिस लड़की से प्यार करता है जो उसकी फियांसे होती है उसको भी छोड़ना पड़ता है और इसको मिलिट्री में सर्विस करनी पड़ती है। अब जब ये मिलिट्री में सर्विस करता है तो ये बहुत सारी कंट्रीज़ को विजिट करता है, डिफरेंट कंट्रीज़ को। अब एक टाइम पे क्या होता है, बाद में ये कंट्री में पहुंचता है China during his military service. Military service के दौरान ही ये चाइना जाता है। चाइना में इसे मालूम पड़ता है कि इसे एक बीमारी हो जाती है जिस बीमारी का नाम होता है रूमेटिज्म। रूमेटिज्म क्या बीमारी होती है? रूमेटिज्म बीमारी में ना आपको हर टाइम दर्द होता रहेगा सारे जॉइंट्स में, जैसे कि पिक्चर में दिखाया गया है। देखो ये जॉइंट्स में दर्द हो रहा है, फिंगर्स के जॉइंट्स में दर्द हो रहा है, कंधों के जॉइंट्स में दर्द हो रहा है, पूरी रीढ़ की हड्डी में दर्द हो रहा है, कभी घुटनों में दर्द हो रहा है। तो मल्टीपल जॉइंट्स में पेन होना स्टार्ट हो जाता है इसको। अब ये बड़ा परेशान होता है इस चीज़ से कि पेन हो रहा है इसको। और अब होता क्या है, मिलिट्री में ना आपको फिजिकल फिटनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप फिजिकली फिट नहीं है, ऐसे नहीं है, तो आपको क्या करेंगे, वो आपको फिर निकाल देते हैं। तो ऐसे ही हुआ, इसको मिलिट्री ने बोला कि आप सर्विस के लिए यहाँ पे हमारे अब अनफिट हो, आपको जॉब छोड़नी पड़ेगी।
ये सुन के ना अंदर ही अंदर जो Salvatore होता है बड़ा खुश भी होता है, क्योंकि ये ना होमसिक होता है। होमसिक क्या होता है? होमसिक वो इंसान होता है जो अपने घर से बहुत प्यार करता है। घर से जैसे ही कहीं दूर जाएगा तो उसको अपने घर की याद आना स्टार्ट हो जाती है। तो ये क्या होता है, ये होमसिक होता है। तो अंदर ही अंदर बड़ा खुश होता है कि चलो यार मेरे को मिलिट्री सर्विस से अब छुटकारा मिला, अब मैं वापस जाके अपना इटली में आराम से वही जीवन जी सकता हूँ अपने पेरेंट्स के साथ। अब ये वापस आ जाता है। अब वापस आता है तो उसकी बड़ी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि सब लोग मिलेंगे, बड़े खुश होंगे कि वापस आ गया Salvatore. Salvatore और होता भी ऐसे ही है, जब ये वापस जाता है तो उसका बड़ा अच्छा welcome होता है। इसके पेरेंट्स होते हैं, इसके फैमिली मेम्बर्स होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, सब इसको welcome करते हैं, बहुत खुश होते हैं कि Salvatore वापस आ गया है, इसने जॉब छोड़ दी है, ये अब हमारे साथ रहेगा। लेकिन Salvatore की जो नज़रें होती हैं वो होती हैं अपनी फियांसे पे। ये अपनी फियांसे को ढूंढ रहा होता है, मेरी फियांसे कहाँ गई, वो लड़की कहाँ गई जिससे मैं प्यार करता था। इसको बाद में मालूम पड़ता है वो लड़की नहीं आई होती इसका welcome करने। फिर बाद में ना ये उस लड़की के घर पे जाता है, घर लड़की के घर पे जाता है, लड़की के घर पे जाता है तो उसे मालूम पड़ता है कि लड़की की माँ अब मना कर देती है कि तुम्हारी शादी Salvatore से नहीं होगी। तो ये सुन के Salvatore बड़ा हैरान होता है। वो पूछता है उसकी माँ से कि ऐसा क्यों कर रहे हो आप, मैं इससे इतना प्यार करता हूँ, ये भी मुझे प्यार करती है, तो आप शादी करने से मना क्यों कर रहे हो। लड़की की माँ कहती है कि भाई अब तुम अनफिट हो, तुम्हें बीमारी है रूमेटिज्म की, तुम आगे ज़िंदगी भर काम नहीं कर पाओगे, तो मैं अपनी लड़की को एक ऐसे लड़के से शादी करने की एडवाइस नहीं दे सकती जो फिजिकली अनफिट है और आगे काम ना कर पाए। ये सुन के बड़ा निराश होता है, वापस आता है, दुखी रहता है काफ़ी लंबे समय तक, क्योंकि देखो कोई भी आदमी दुखी हो जाएगा, इतना लंबा अफेयर है, उसकी एंगेजमेंट हो चुकी थी, दोनों प्यार करते थे, बट अब अपनी बीमारी की वजह से उसकी शादी उससे नहीं हो पाती। कोई बात नहीं, कुछ टाइम निकलता है। <clears throat> कुछ टाइम बाद उसकी माँ बोलती है कि भाई देखो एक लड़की है, जिस लड़की का नाम है एसोंटा, ठीक है, एसोंटा नाम होता है कहानी में। वो लड़की इससे बड़ी थी Salvatore से एज में। उसकी माँ बोलती है Salvatore की देखो ये लड़की तुमसे प्यार करती है और तुमसे शादी करना चाहती है। तो पहले तो ये रिलेक्टेंट हो जाता है, मतलब बोलता है पता नहीं कैसी है, शादी करूंगा नहीं करूंगा, रेडी नहीं होता। बट फिर बाद में जब मिलता है सुंटा से तो रेडी हो जाता है। शादी फिर इसकी क्या होती है, सुंटा से हो जाती है। और इससे इसको दो लड़के भी होते हैं, ठीक है, दो लड़के होते हैं। <clears throat> और अब आगे आप देखोगे ये अपने बच्चों से ना बहुत प्यार करता था, काफ़ी प्यार करता था, उनको ऐसे नहलाता था जैसे कि कोई मतलब फूल होते हैं, फूल की तरह उनको रखता था और बहुत मेहनत करता था। अब अभी बाद में हमें मालूम पड़ेगा जो बच्चा पंद्रह साल की एज में इतना रिलैक्स करता था, लेकिन जब बड़ा होता है, जब उसकी शादी हो जाती है, बच्चे हो जाते हैं, दो लड़के हो जाते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बंदा बन जाता है, बहुत मेहनत करता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है। और इसको पेन रहता है बॉडी में, रूमेटिज्म इसकी बीमारी की वजह से, और बहुत बार पेन की वजह से लेट भी जाता है। ये अपने ये ये काम क्या करता है, ये फिशरमैन होता है, अपने फादर की तरह फिशरमैन बन जाता है, बाद में मछलियाँ निकालता था। तो एक टाइम ऐसा आता है इसको काफ़ी ज़्यादा पेन होता है मछलियाँ निकालते निकालते पूरी बॉडी में, जॉइंट्स में, तो ये दर्द के मारे वहाँ लेट जाता था नदी के पास, बीच के पास।
तो इतनी, लेकिन फिर भी इसने काम करना छोड़ा नहीं, मेहनत करता रहा, डटा रहा, इसकी विल पावर बहुत अच्छी थी। इसने कहा मैं काम करूँगा, मैं मेरी मेरे फैमिली है, मेरे बच्चे हैं, मुझे उनको पालना पोसना है, तो मैं हार नहीं मानूंगा। और ये लगातार काम करता रहा, इसने बहुत काम किया और इस इस तरीके से अपने बच्चों को खुश रखा, अपनी फैमिली को बहुत खुश रखा। ओवरऑल आप देख सकते हो इस तरह से अपने बच्चों के साथ ही खेलता था। ये देखो, ये इस तरह की समझ लीजिए इस टाइप की कोई फैमिली होगी, मैंने पिक्चर ली इंटरनेट से, ये एग्जैक्टली Salvatore नहीं है लेकिन इसी टाइप की कुछ फैमिली होगी। दो लड़के हैं, बहुत खुश हैं, दोनों पानी के पास सामने खड़े हैं, क्योंकि ये फिशरमैन है Salvatore तो पानी के पास ही होगा, और ये इसकी वाइफ है। इस टाइप से मतलब कुछ समझ सकते हो आप, इस तरीके का पिक्चर ऑथर ने दिखाने की कोशिश करी है Story में। तो यहाँ पे इस Story की एंडिंग हो जाती है। आ, ये Story बहुत ही सिंपल Story है, इस Story में कोई ऐसा कुछ अलग से ट्विस्ट नहीं है। जैसे हमने पुरानी Story पढ़ी थी फ्रिट्ज, फ्रिट्ज एक बहुत सत्यजीत रे की जो हमने Story पढ़ी है वो बड़ी काफ़ी काफ़ी कॉम्प्लेक्स Story है, एकदम से ट्विस्ट आता है, सरप्राइजिंग है, सडन एकदम चेंज है। बट ये जैसा कि Story है बहुत ही सिंपल Story है, एक तरीके से एक नरेशन ऑफ इवेंट्स है, इवेंट्स के बारे में बताया गया, पहले ऐसे था, फिर ऐसे था, फिर ऐसे हुआ, फिर ऐसे हुआ। तो कुछ इसमें कोई सरप्राइजिंग नहीं है, कोई बहुत अलग सा नहीं है। लेकिन जो मेन इस कहानी से अगर आपसे पूछा जाए कहीं पे भी कि इस कहानी से आपने क्या सीखा, इस कहानी से हमने सीखा गुडनेस, जो क्वालिटी ऑफ गुडनेस है ये मेन है। कुछ याद ना रहना इस कहानी में तो ये याद रख लेना, इस कहानी से हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि Salvatore के अंदर एक क्वालिटी होती है जिस क्वालिटी को बोला जाता है गुडनेस। ये बहुत कम लोगों में पाई जाती है, बहुत सिंपल लगती है लेकिन बहुत कम लोगों में। अब क्यों ऐसा बोला है कि इसके अंदर क्वालिटी ऑफ गुडनेस है Salvatore के अंदर, क्योंकि इसको इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं लाइफ में, इसको आ, इसको जॉब छोड़नी पड़ती है, इसकी फियांसे से शादी नहीं करती और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इसको हार्डवर्क करना पड़ता है, लाइफ इसकी टफ होती है, स्ट्रगलिंग होती है, लेकिन उसके बाद भी ये कभी कंप्लेन नहीं करता। मतलब ऐसा नहीं कि मेरी लाइफ बेकार है, ये है वो है, बिल्कुल बेकार है, सब बेकार हो गया, ये हो गया, कंप्लेनिंग एटीट्यूड नहीं था इसका। ये हर चीज़ को एक्सेप्ट करता है कि ये पार्ट ऑफ लाइफ है, गॉड ने मुझे दिया है या यूनिवर्स ने मुझे ये चीज़ें दी हैं, तो let me accept it and let me face it, ठीक है, rather than complaining. Complaining attitude नहीं था, बहुत ही पॉजिटिव इसका आउटलुक था लाइफ की तरफ और इसने हर चीज़ को एक्सेप्ट करते हुए लाइफ को आगे जिया है। तो ये जो क्वालिटी ऑफ गुडनेस है यही हमें ये कहानी Salvatore सिखाती है। तो गाइज यहाँ पे कहानी खत्म होती है। अगला ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगला वीडियो आप किस पे चाहते हैं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Have a nice day, bye bye, take care.